दोस्तों अभी अभी सबसे बड़ी और हैरान करदने वाली खबर सामने निकल कर आ रही है एक लड़की ने एलियन्स को लेकर सबसे बड़ा दावा किया है हर जगा तहल का मच गया है बैग्यानिक पूरीतरा से हैरान है इस लड़की के इस दावे से तो दोस्तों इस लड़की ने ऐसा क्या दावा किया है आपको बताएंगे इस वीडियो के माध्यम से वीडियो काफी इंट्रस्टिंग बनने वाली है तो दोस्तों वीडियो को ध्यान से जरूर देखेगा और दोस्तों अगर आप लोग चैनल पने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों कमेंट्स बॉक्स में जयहिंद लिखना मत भूलिएगा ऐसा कहा जाता है कि ब्रमान की गुथियां और धर्दी की लड़कियां समझ के बाहर होती हैं दोनों को देखकर ये कहा नहीं जा सकता कि उनकी अंदर चल क्या रहा है दरसल इस कहानी में ब्रमान की एक और लड़की उलजी हुई गुथी है यकीन मानिये ये कहानी इतनी दिल्चस्वय की इस पर वॉल्विट की फिल्म बन सकती है फ्यार करने वालों का जब जिगर आता है तब रोमियो, जूलियट, सीरी, फरहाद, रांजा और हीर का नाम लिया जाता है लेकिन अपसे इसमें एक और नाम जूलने जा रहा है एवी और जादू का नाम एवी और जादू का नाम इसलिए क्योंकि उनकी एक प्रेम कहानी सिर्फ धर्ती पर नहीं बलकि ब्रम्हान पर भी लिखी जा रही है दरसल इस्ट लंदन की रहने वाली एवी ने दावा कर रही है कि वो एक एलियन से प्यार करती है और वो एलियन भी उन्हें उतना ही प्यार करता है एवी का दावा है कि उन्हें दूसरी दुनिया से आया एक एलियन भगा ले गया था और वो उसके साथ भाग भी गई थी और तो और जबसे एलियन्स के साथ एबी का फियर सुरू हुआ है तब से धर्ती के मर्दों से उनका मोह भंग हो गया है एबी का दावा है कि वो इस एलियन्स को डेट कर रही है मगर सवाल यह है कि आखिर एलियन के साथ एबी का ये अफियर सुरू कैसे हुआ एबी का कहना है कि कुछ वक्त पहले योफो में बैट कर कुछ एलियन आये थे और उन्हें उनके घर से भगा कर ले गए जिस यफो से एबी को ले जाया गया उसमें उस एलियन के लामा चार और एलियन थे अब उनमें से एक उसका प्यार है और हमसफर भी डीवी एक्टरेस एबी की ये बातें तो गले तो नहीं उतरती हैं लेकिन उनका कहना है कि उसका वाइब फ्रेंड उसे इंसानों से बहतर समझता है वो उस एलियन से काफी अच्छे से कनेक्ट हो पाई उसका वाइब फ्रेंड एंडरो मेडा गैलेक्सी का रहने वाला है अब उसे अपने वार्फरंट से धुबारा मिलने का इंतिजार है अपने इस नए रिलेसंसिप पर एभी का कहना है कि वो प्रिथवी के मर्दों से वैसे ही बोर हो गई थी अब इस नए प्रेमी ने उसकी नीरस जिंदगी में रंग घोल दिया है ये सिलसला तब सुरू हुआ जब इभी ने अपने मन की बात सोसल मीडिया पर पोस्ट की उन्होंने लिखा है कि वो धर्ती के मर्दों से बोर हो चुकी है और अब उन्हें किसी एलियन्स का इंतिजार है वो आए और उसे आकर ले जाए इसके बाद से वो हर रात में इसे लेकर सपने देखने लगी फिर एक रात उसके सपने में एक एलियन आया और उसने कहा कि उसी जगा पर मेरा इंतिजार करना अगली साम उसने अपनी घर की खिड़की पर एलियन का इंतिजार किया वहीं इंतिजार करते हुए उसे नीद आ गई इसके कुछ देर बाद एक योफो आया और एवी को लेकर चला गया एवी ने कहा कि उस योफो में पांच एलियन थे उसमें से एक जो सबसे बड़ा था उसी के साथ एवी ने कनेक्ट किया एवी का कहना है कि इस दवरान वो काफी घबरा रही थी लेकिन उसके प्यार ने उसे सपोर्ट किया 20 मिनट के बाद योफो ने उसे वापस घर तक छोड़ दिया उसके बाद से लेकर अभी तक एवी अपने दूसरे डेट का इंतिजार कर रही है एवी अपने नए बाइफरेंड के ग्रह पर जाना चाहती है उसने बताया कि एंड्रो मेडा गेलक्सी जाकर वो देखना चाहती हैं कि उसके प्रेमी से जुड़े लोग कैसे हैं हाला कि जब से सोसल मेडिया पर उसने अपने नए प्रेमी का जिगर किया है तब से कई लोग उसका मजाग बना रहे हैं खई लोगों ने एवी की प्रेम कहानी को खालपनिक बताया लेकिन एवी को इससे कोई फर्क नहीं परता वो अपने वाइफरेंड के साथ काफी खुस हैं एवी ने जो अनोखा दावा किया है उसकी वज़ा से वो काफी चर्चा में आ गई है आपको बता दें कि एवी पेसे से एक एक्ट्रेस हैं यानि हीरोईन